ओम ज्ञान्ति मिरंधस्य ज्ञानां जन शलाकया चक्षुरुम्मिलितं येन तस्मे श्री गुरुवे नमहा श्री चैतन्य मनोभिष्थं स्थापितं येन भूतले स्वयं रूपका रामयं दराती स्वय परांतिकं वंदेहं श्री गुरु श्री उता प्रतकंगलं श्री गुण वैश्नमांश्च श्री रूपम साक्रजातं सहगन रगुनाथांतं तम सजीवं साद्वयतं सावदूतं परिजन सहितं श्री कृष्ण चैतन्य देवं श्री राधा कृष्ण पाधां सहगन लितां श्री विशा कांग तामस्चप एक्रिष्ण करुणा सिंदो धिन बंधो जगत्पते गोपेश गोपिका कांथ राधा कांथ नमस्त तप्त कांचन गवरांगी राधे बिंदा भनेश्वरी बिश्वान्य सुदेवी प्रनमामी हरी प्रिय वांचा कल्प परुप्ष्चप कृपास इंद व श्री कृष्ण चैतन्य प्रहू नित्यानन्द श्री अग्रत का घृष भासी सिंक विद खेंदा हरे कृष्ण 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 हरे वरे राम रैंनरा राम रामभाः नम्हों पादाय कृष्ण प्रेश्ठाइव भूतेले श्री मते भक्ति ग्यान्ति स्वामे नितिनामीने नमस्ते सारा स्वती देवे गौर्वानी पचार निर्विशेष शुन्यवादी पाष्चात्यदेश पता देश पतादे तो आप सका इस कारेक्रम में के लिए बहुत धन्यवार मेरी आप से दो तिन प्राथ नाए है एक तो आप सब प्लीज थोड़ी दर के लिए आराम से बैठ जाएगी और जो हम आपको पताने के लिए उसको सुने अपने मुबाइल फोन प्लीज उसको साइलेंट कर लेंची यहां स्विच आफ कर दीजिए जो आके सेंडल्स है यह सेंडल्स प्लीज जिनके भी है यहां से घटाने जी अच्छा नहीं लगता ना इसे लोगत दो सेंडल्स है तो कि अच्छा करें कि अच्छा करें कि अच्छा कर दो साल चार साल के बच्छे भी बैठें और सतर असी साल के लोगी बैठें लेकिन मैं चाहता हूं कि आप एक पर इमेजन कर लीजिए कि कि आप सब की जो उमर है आप सब की जो एज है वो लट से कि अच्छा कि दस ग्यारा साल की और आपका एक्जाम है ओक्य और यह रिविजन क्लास है और इस क्लास में से आपको कर अच्छा आप दो यह है तो मैं आपसे कोशन में पूचता हूं आप लोगों कि उमर कितनी है हां है कि दस साल है कि इन लोगों कि उमर्द साल है आले बारके कि जो लेडी जैंसे जिनकी उमर्द साल से ज्यादा उनको पर खुश होना चाहिए नहीं क्यों हम यह आपको एज्यूम करने के लिए क्योंकि हम चाहते हैं कि आप जो हम आपको यह मैसेज बताने के लिए बहुत सिंपल मैसेज है भाई रवे कि अगर आपको क्लिक कर गया वाई चाहंस तो आपके लाइफ चैन्ज हो सकती है कि अगर तो आप जो है एकाइज अच्छी में इतनी में इस बाडी में कब से हैं कि इतना टाइम इस बाडी के अंदर बता लिया आप सब को कहीं को हो सकता है पता भी हो तो एक अच्छीं में कि आप लोगों की जो एज है वो करूरों साहर अर्जून को भी प्ला कंदूजन था कि मेरी एज प्ताने कितनी है तो अरजूनको भगवन कृश्छ ने बोला कि देखो मैंने जो भवकीता का ग्यान है वो मैंने सूर्य के देवता विवस्वान को दिया था करीब 20 करोट साल प कि मैं आपको कुछ सो डेट सो साल से जानता हूं आप मतलब कैसे कहरे हो कि आपने सूर के देवता विवस्पान को यह ज्ञान दिया वो तो बहुत पहले की बात है कि तो कृष्ण ने बोला कि देखो तुमारे और मेरे पहुत सारे जनम हो चुके हैं पहुत सिरफ एक ही डिफृररेंस है कि मुझे सब याद है और तुम्हें कुछ भी याद नहीं है आंको याद है हम इसे कृसी को नहीं है कि थो जनम में क्या हम थे और क्या हमने किया हम हम थे खालब होता है करी बार हम देखते हैं कि हमें कोई डिफिकल्टी आती है कुछ विपत्ती आते है कुछ प्रॉब्लम आती है लाइफ में तो हम एनलाइज करते हैं अगर हम थोड़ा से समय जादा क्लीज मुबाहिल फोन सालें करें दिया है तो हम लोग अनलाइज करने की कोशिश करते हैं कि वैल हमने ऐसा क्या कि हमारे साथ ऐसा हो गया कई बार में एक कोई इसा हो सकता है उसका एफेक्ट आ लेकिन 90 पर से 99 पर सन्फ हम कोड़ेक नहीं कर पाते हैं को जोड़ नहीं पाते के हमार साथ यह हो रहा था हमने यह किया था तो इस कारण से यह परिणाम निकल के आया और कई बार तो हमें यह भी अंदाजा नहीं होता कि हमारे कुछ ऐसे action है जिसका इसा result आ सकते हैं कि आपको मैं उधारन एक देता हूं कि कि इस टूमक्ट नॉइस कि आपको देता हूं कि ऊण आप सबने देखा है एं कि जोग ने ओव दिखा हूँ है आपके टएंद आ आपके ती है घंड़ है कि तो ऊट नैचरली रेकिस्तान में आट एए रेकिस्तान में अधि घास बगाराई नहीं होती हुआ मैं तो उट को क्या खाना पड़ता है रे विकेस्तान में क्या उटता है क्याक्तष वाइल नहीं सांसे हैं कैक्टष और कैक्टष मतलब कंटीला होता है ने कांटे लगे होते हैं में अब उन्ट को खाने परते हैं जब उन्ट उसको खा रहे हैं उस कैक्टस को तो इसको बहुत टेस्ट आता है उसको थोड़ा सॉल्ट होता है उसमें और जूस निकलता है उसमें से लगी हुए है वह बहुत टेस्ट लेके भर पेट खाता है नतिंग रॉंग इट है ना इसमें क्या बुड़ा है लेकिन जब वह खाना खतम कर लेता है तो उसको बहुत दर्द होती है बहुत दर्द होती है उसका जो मुँ है वो सारा जो कांटे होते हैं एक्चुली टेक्टस के उसके मुँ को अंदर से सारा चील देते है और जो जूस उसको लग रहा होता है जूस है जब वो कैक्टस चबा रहा था तो उसको जूस हा रहा था वो जूस क्या था वो जूस उसका अपना अपना खूं था उसका नहीं लेकिन उट यह बात समझ नहीं पाता वो यह सोचते हैं कि मैंने एक बहुती हामलेस काम किया मुझे भूक लगी थी सामने मेरा बोजन है किसी को कुछ नुकसान नहीं पूंचा रहा मैं और मैंने यह कैक्टस मैंने यह जो एक पौधा हरा सा पौधा है मैंने यह खा लिया मुझे इतनी तकलीफ अचानक कहां से आ गई है विबिल्डर हो जाता है कंफ्यूज हो जाता है कुछ समझ में नहीं आती है आज तक इसका आंसर वह बेसिकली डूम नहीं पाया है है हम लोग भी हमारे भी हालत बेसिकली उस मूट के जैसी है हम लोग जाने और जाने में बहुत सारे काम करते हैं बहुत सारे लोगों से इंटरेक्ट करते हैं डेली बेसिस पे हम बहुत सारे डिसीजन्स लेते हैं नहीं आज क्या पकाना है बजार से क्या खरीद के लाना है कौन से रंका सूट खरीद है कौन से रंकी साड़ी खरीद नहीं है कितना सगन डालने तो हम बहुत सारे डिसीजन लेते हैं डेली बेसिस बर डेली लाइफ के अंदर और अचानक हम अपने तरफ से सब कुछ ठीक चल रहा होता है लेकिन अचानक कोई प्रॉब्लम हा जाती है तो फिर हम समझ नहीं पाते हैं हमने किसी को किसी का दिल नहीं दुखाया हमने कुछ किसी को बुरा भला नहीं का तो मतलब यह सारी प्रॉब्लम्स क्यों आ रही है हमारे साथ कि क्या दिक्कत है दिक्कत है कि हम जो भी एक्शन कर रहे हैं जो भी काम कर रहे हैं वो हम यह जा कोई एक्षिन किया कोई काम किया उसका क्या परिनाम आने वाला इसके कृष्ण भावत काम कह रहे हैं गहनों कर्म गति कर्म की बहुत गहने कोई समझ नहीं पाता वाथ कोई समझ नहीं पाता कि कई बार ऐसी सिट्वेशन खड़ी हो जाती है हमारी पूरी ताकत लगाने के बाव कि हम समझ नहीं पाते हैं कि क्या करें अगर हम एक नॉर्मल वे में अगर बात करें तो हम कुछ चीजें करते हैं हर व्यक्ति कर रहा है वह चीज आप भी कर रहे हो मैंने भी किया हूं चीजें कि हमारी डिजायर से हमारी कैर कि हम अल्लिम्टिट एंजॉय करें नथीं रॉंग बदिट एंजॉय करें हम जो हमारे आसपास की सिच्वेशन है उसको हम पूरी तरह स करें कंट्रोल कर लें नहीं हम लोगों को अपना व्यूपॉइंट समझा सके उनको कर दें कि मेरा व्यूपॉइंट आपके व्यूपॉइंट से बैठागा है पूरी जिंदगी हम इसी चीज पर नखा देते हैं और यह सारी चीज़ें अल्लिम्टिट हैं हमारी डिजायर से चाहते हैं अल्लिम्टिट सुख चाहते हैं लेकिन एक प्रॉब्लम है वह प्रॉब्लम क्या है कि हमारी कैपेबिल्टी लिम्टीड है है के नहीं है लिम्टीड है हम अल्लिम्टीड चीज चाहते हैं लेकिन हमारी कैपेबिल्टीज लिम्टीड है और कैपेबिल्टीड होन तो उससे क्या होता है उसका effect क्या आता है कौन बताएंगा अगर आप कोई चीज चाहते हो नहीं मिल रही तो उसका effect क्या है गुसा आता है नहीं गुसा आता है और सेट हुजाते हैं गुस्सा आता हैक सैट हुजाते हैं करिंख में डर हुशिप अब पुर ऑप हम पत नबाई अत किसी नहां देखाया डिप्रेस्ट्रफिक जो लो कुछ भी बात बोलो पूरे सब्सक्राइब अब बढ़ा है घर से भार ने निकले हो कि फ्रस्ट्रेशन आजाती है कि हम अपने अजपिस की सिचुशन को कंट्रोल नहीं कर पारें आउटकम को कंट्रोल नहीं कर पारें प्रस्टेशन आजाते हैं मैं आपको महाभारत के तीन महतुफुन विक्तियों के बारे में बताता हूं अधर देन क्रिश्ना क्रिश्न तो हैं लेकिन उसके इलावा तीन लोगों के बारे में आपको बताता हूं एक है अर्जुन टेनों आ इंप्रटट्ट्वों व्यक्ति थे अगर हम лайण की बात करें अर्जुन में इतनी ताकत थी इतनी ताकत थी अर्जुन उसके पास वोड़्या थी वायुप आज तक क्यों संट्रों नहीं नीकिन अर्जुन के पास तताएव अपने धनOOD विद्या इसे वायो को कंट्रोल कर लेता था कि और फैक्ट एंजर behaved कंट्रोल नियुजर कर पास में को अरून को इस ने उसको बोला कि प्लीस कारे प्लीज आप मेरी ताइम उसमिलना ऊपमेरी मध clo करने की ताकत सही गलत का विवेग करने की फुल पावर थी उसके पास में क्या सही है क्या है हर चीज कर सकता लेकिन जब यूद के मैदान में पहुंचा यूद के मादन में पहुंचके अब यूद के मदान में अर्जुन था तो दुर्योधन आगद अनुक बुबान कृष्ण को बोला वियोड सेने और मत्थेग रथम स्थापुत्या मेचुता है अर्चुत है कृष्णा दोनों से नाव के बीच मेरा रथ थापुत कर दो इधर दुरीयोधन कौरों की सेना ये इधर फांड़ों की सेना अर्चुन दोनों तरफ देखा दो दोनों तरफ देखा भगवत गिता के फर्स्ट चाप्टर में दुर्योधन के वीश्म तावां पर लेको देखो टात भाँपर पांट गूर्डर के सेना में यह यह जो महारत ही और जिन से हमें खत्वरा वो सकता है यह लोग है और हमारे यहां फरी को तो अर्जन भी अनलाइस कर रहा था और दुर्योधन भी अनलाइस कर रहा था देख रहा था क्या हो रहा है लेकिन दोनों ने कॉंक्लूजन बिल्कुल उटा निकाला दुर्योधन ने जब अनलाइस किया दुर्योधन ने क्या कॉंक्लूजन निकाला दुरोधेर ने बोला कि मुझे में फाइट करनी हैं मुझे सामने के वाले लोगों को मारना है और मुझे जीत खासे अरजुन ने क्या कॉंक्धूजन अपका है foreign taste ने बोला कि मुझे भाइट नी करनी है मेरे जो हाथ पहरे काप रहे हैं मेरा गलास हुग गया है मेरी आखें जल रहे हैं मैं धनुष्बान उठाने में असक्षम हूँ मैं नहीं लड़ सकता मुझे क्योंकि मुझे हर तरफ से नुकसान ही नुकसान दिखता है लिए जड़ान को इसने इसाम और मैं फाय्ट नहीं करूंगा में नीमारों मुझे की instrument itu अग। मैं अगकि मैं पीख मां रूंगाव मैं निद्धान रूंगा और मुझे जीत से होई लघाग sadece क्यूंकि अर्जुन ऑला कुछ को और करने की कोशिं़ों रहीए देखो कोई जरूरी थोड़ने में जीत जांँ. लडाई है, लडाई में कुछ मिह हो सकता हूँ. Kane 64 करोड योधा एकठ यह हुए हैं, किसी की आप इक्ता, aan कोई किसी की मार सकता है ऐसा थोड़य कि recent कב filthy में lihat ने मरंूँ मतन wydaje 100 निर्न ने सकता。 कुछ भी हो सकता है तो अगर हम हार गए तो फिर तो हार गए बात खत्म हो गई हम लोग हार गए हम लोग मर गए दुरोधन जीत क्या चलो बात खत्म हो गई लेकिन अगर हम जीत गए तो क्या मतलब जीते हो किसके साथ एंज्वाय करेंगे दोनों तरब के लोग मर जाएंगे सारे आखिर एंज्वाय करने के लिए रिष्टेदार चाहिए परिवार चाहिए बिना परिवार के गई तो अर्जुन ने ये conclusion निकाला तो भगवान कृष्ण ने क्या conclusion निकाला तो अभी हमने दो लोगों को compare किया अर्जुन को और दुर्योधन को अभी अर्जुन और करन को भी compare करेंगे थोड़ी दिर में तो कृष्ण ने अर्जुन को बोला कि वैल देखो दुर्योधन तो गलत है तो तुम भी गलत हो तुम सोच रहे हो कि तुम ठीक सोच रहे हो लेकिन एक्शुन में गलत है तुम जीदने के लिए यूद मत करो तुम धर्व को स्थाफित करने के लिए यूद करो कि तुम अपने लिए युद्ध मत करो तुम मेरे लिए युद करो माम अनुज्मरन मुझस मुझसमरन करो मुझस्यश्ट करने के लिए मुझसे संतुश्ट करने के लिए का फिर न युद्ध नाय जो multiplied कि त्यारी शुरू हो गई बहुत मतलब गहमा गहमी हो गई लोगों ने शंक बजाए और जितने शंक बजते चले अर्जुन और डिस्टर्ब होता चला गया डिप्रेस्ट हो गया कि जैसा मैंने अभी आपको गोला डिप्रेस्ट विक्ति को आप कुछ भी बता दो उसको कुछ समझ नहीं आती है अगर भगवान कृष्ण अर्जुन को उस हालत में अगर नौलेज देते अर्जुन एकसेप्ट नहीं करता तो भगवान ने पहले अर्जुन को जान दिया उसको उस डुख में से भाहर निकाहन के लिए ऑऔर कि जो देखो तुम उसको मार दिया मैं ने उसको मार दिया उसने इसको मार दिया वह सब यह नो ऊपर्राइब लीज क्या हो रहा है कि अर्जैन को पहले डिप्रेशन में से भार निगाला है यह बात बता का कि आप आत्मा हो और फिर बहुआने अर्जैन को क्या बताया कि अगर तुमने यह समझ लेकिंग तुम आत्मा हो तुम्हें ये भी समझना पड़ेगा कि तुम्हारा actually में relationship किसी है। हम लोग जो भी काम करते हैं, हम अपने शरीर को ध्यार में रखे करते हैं। जितने भी काम हमने पैदा होने से आज तक किये हैं, हमने अपने शरीर को ध्यार में रखे किये हैं। कोई भी काम आप देख लो हम खाना खारे शरीर के लिए खा रहे हम पढ़ाई करने शरीर के लिए बते हैं कि हम अच्छे से एज्यूगेशन ले लेंगे आगे जा के हमें वहाया हम अच्छी नौरी करने हैं अच्छे बिजनस हमारा चलेगा अगर हमें अच्छी से नौलेंज होगी हम लाइफ को अच्छे से से डिल कर लेंगे marriage हो जाएंगी, परिवार अच्छे से चलना शुरू हो जाएगा, हर चीज में हम लोग इस body को लेके आ रहे हैं, लेकिन भगवान ने अर्जुन को बोला कि आप प्लीज ये body के level से उपर उठ जाओ, आप ये मत समझ लो कि कोई भी काम है, उसमें हर चीज का effect body पे आ रहा है, effect mind पे आ रहा है, effect soul पे आ रहा है, after all जो भी हमारी body जहेल रही है, सुख्या दुख, वो हमारी soul भी तो, जो हम लोग हैं, हमारी आत्मा, वो भी तो अनुभव कर दी है, करी हैं नहीं कर दी, आप में से कोई कह सकते हैं कि हमें सुख और दुख्या नुभव नहीं हो रहा है, ह हम में से हरे एक व्यक्ति को सुख्या दुख्या नुभव हो रहा है, और हजब हम बोलते हैं कि हम, हम का मतलब है आत्मा, जो भगवान कृष्ण ने अर्जन को बोला कि अगर तुम अपने आपको आत्मा के स्तर पर लाकर सोचोगे, तो तुम्हें सोचना पड़ेगा कि तुम सोच रहे थे, कि भीषम पितामा से मेरा संबन्दा है, दरोनाचार से संबन्दा है, क्रिपाचार से संब्धा है, अधृष्टि, भीम, नकुल, सहिदेव, यह सब लोग से मेरा एक रिलेशन्शिप है, लेकिन जब तुम आत्मा के स्तर पर आ याव गए, तो आत्मा क तो जब हम यह मालने कि हम भगवान का अंश्य है तो फिर हमारा करतव भी क्या है हमारा करतव्य है जिस तरह से पूत्र का करतव्य है पिता की सेवा करना इसी तरह से आत्मा का करतव्य है प्रमात्मा की सेवा प्रमात्मा की सेवा यहां तक बात समझ में आ रही है आपको कुछ पुछने आपने यहां तक अगर कोई बात समझ में नहीं आ रहे हैं आप सुन भी रहे हों तो अरजुन ने बोला कि अगर मैंने मान लिया कि मैं आत्मा हूं मैं शरीर नहीं हूं और मेरा एक आप से एक रिलेशन्शिप है और कृष्ण ने बोला अहम बीजा प्रदा पिता मैंने जो बीज दिया है जो बच्चा होता है husband-wife जो संबंद से बच्चा बैदा होता है वो बच्चा माता की संपत्ति नहीं माने जाती है वो बच्चा पिता की संपत्ति माने जाती है क्योंकि वीर्य देने वाला पिता होता है इसी तरह से ग्रटों क्रिश्ण किऊंकladı कि भुवान क्रिश्ट बीज गेरए सीड जो है अधियों ध UX के र हो सब्वान कॉटों करें कि ऊर जिस तरह से पुत्र का करतव्य है कि पिता कि सेवा करना उस तरह से आत्मा के रूप में हमारा करतव्य है वाध कि की है सी यहां तक पूंच गए हो किया आपको तक बास समझ में आई है अा इस कितने लोगों को समझ में आरही है इसक्भाधि क्यों वह कि अपa अरज्वन ने बोला कि मैं चलो समझ गया की मुझे आपकी सेवा करनी है लेकिन आप प्लीज मुझे बताएं कि आपकी में सेवा कैसे कर सकता हूं आप में से कितने लोगों ने भगवत गीता पढ़ी है बाई रवे गौरतपुर वाली इस कौन की? गौरतपुर की आपने पढ़ी है भगवत गीता क्या है? कौन बताएगा? भगवत गीता एक्शुली में क्या है? चलो आपने पढ़ी यहाँ बताओ वारतालाप से भी बेटर टर्म है और कोश्चन अंसर है वारतालाप से बेटर वाड़ है कोश्चन अंसर है अर्जुन और कृष्ण आपस में information sharing कर रहे हैं अर्जुन अपने doubts सामने रख रहे है अर्जुन अपने doubts सामने रख रहे है और भगवान कृष्ण उन questions के उन doubts के answer दे रहे है और जब भगवान answer दे रहे है तो भगवान क्या कर रहे हैं भगवान अपना माइंट रिवील कर रहे हैं भगवान ये बता रहे हैं कि उनके मन में क्या है तो इसका मतलब क्या हुआ इसका मतलब हुआ कि जो भगवत गीता है वो भगवान का मन है गहोगे समूख की पूजा करने सबसे अच्छा तडिका क्या है है अगर हम आपको बोलें की आप प्छीज भगवर्गिता की पूजा की आप अरसे अरो और में पोला करेंगे बहुत सारे लोग है और भगवदगीता खृत के लेकर जाते हैं उसको बहुत अच्छे से कवर में लपेट के उसको अपने घर में मंदिर में रख देते हैं और रोज उसको आर्थी करते हैं उसकी आइना कि रोज उसकी आरती करते हैं कभी इसको खोल कर नहीं देखते लेकिन एक्चुली में भगवत गीता की पूजा करने का तरीक है कि अपने बुद्धी से पूजा करो भगवत गीता को वर्षिप करना है तो इंटेलिजेंस से वर्षिप होगी, इंटेलिजेंस से बुद्धी से वर्षिप कैसी होगी भगवत गीता की, जब आप भगवत गीता को पढ़ोगे, जब तक पढ़ोगे नहीं तब तक जब तक हम पढ़ेंगे नहीं तक फॉलो नहीं कर पाएंगे लेकिन कैसे पढ़ें कौन सी भगवत गीता पढ़ें एक कोश्चन कोश्ची आई सी भगवत गीता है जिसको पढ़ने से हमें एक दम क्लियर हो जाएगा कि यही भगवद गीता जो धुवान कृष्ण कहना चाह रहे थे पांच जार साल पहले यह एक्जाक्ट इसका मतलब निकल के आ गया बच्चे प्लीस मट करो यह कैसे हम पता लगा सकते हैं यह हम पता लगा सकते हैं यह पता लगाएंगे तो इसका आंसर दिया शिव जी ने पद्म पुरांगे शिव जी ने बोला कि अगर भगवद गीता के बारे में आपको जांकारे लेनी हैं तो चार प्रमानिक संपरदाएं प्रमानिक संपरदाएं से अगर आप यह इन्फोर्मेशन ले लोगा भगवद गीता के बावान क्या कहना चाहरे हैं अगर आप सिंपल लैंगवज में समझना चाहते हो इस चार संपरदाएं के पास चले जाओ इस संपरदाए क्या चीज़ है संपरदाए स्कूल में डालते हैं का पता चरे एक आठारा साल 15 साल भंष स्पोर्में बच्रेक पाख्यों में लीविंग सेक्टिपीकट देशा यहां कि इस ले शिब्लेल ने वो ला की चाहीं परदाएं वोन चाहर संपरदाए मिस्कोल होela आप वहां से नॉलेज दे सकते हो तो वो कौन से चार रिकोगने स्कूल है तो शिव जी ने कर देखो भगवान कृष्ट ने अलग अलग टाइम पे चार लोगों को यह नॉलेज दी थी उन्होंने नॉलेज दी भ्रह्मा जी को तो भ्रह्मा जी से एक संप्रदाय शुरू हो गया भगवान कृष्ट ने नॉलेज दी भगवान कृष्ट ने नॉलेज दी शिव जी को तो शिव जी से एक संप्रदाय शुरू हो गया रुद्र संप्रदाय भगवान नॉलेज दी ल को तो सिर्व नेंसें से आप वह नौलेज ले जम्राइब और और अब मधवत गीता को समझ सकत अच्हें जो इसकॉन मध जिए नोले जारिये और ती जो पूरा गुरू परमपर भगवान कृष्ण जे शुरू वहीं ब्रह्मा जी फिर चतन्य महाप्रभु आए और बहुत सारे शट गुस्वामी आए रूपा गुस्वामी सनातन गुस्वामी उन्होंने उस नॉलेज को जिस तरह से गुरु परंपरा से प्राप्त किया जैसे भगवान कृष्ण का मन तब देता जैसे भगवान कृष्ण की इ तो श्रीला प्रहुपार ने एक्स्प्लेंड कर दिया और श्रीला प्रहुपार ने एक्स्प्लेंड सिर्फ सिंपल एक्स्प्लेंड ने किया उन्होंने अलग अलग पुरानों से अलग अलग गरंतों से वेदों से रेफरेंसिस लेके आए यह बताने के लिए कि जो भगव कि दे रख रहा है ऐसा नहीं कि वेदों में कुछ और को रहा है कि आप पकश्न मेरी मेनी स माघ्रम मेर्ची मेरी पूजा करो मुझेन नमस्कार करो मुझे पंधान करो कईछी लोग है बोलते हैं कर द्बक्टर रामा-कृ मेनने कर्षण जब कृष्न के रहे हैं कि मन मना भव मद्बद्व noodle मद्याजी माम नमस करूँ तो माम नमस करूँ का मतलब कृष्नकोмотр नमसकार मत करो क्रिश्न के अंदर कोई परमात्म्य उसको ममद शक़ार करो कियों कुई वो संपरदाय से नहीं आ रहे हैं अगर आपको समझने है एक्चुली में कृष्ण का क्या मुंतर में है तो आप भगवद गीता जो चार संप्रदायों में से आ रही है और एजामपल भगवद गीता का जो महत्मे भगवद गीता का जो महत्मे वो सभी वेदों के अंदर दे रखा है ऐसा बताया गया है कि भगवद गीता के अंदर जो संदेश है सारे वेदों का निचोड इसके अंदर है और वेदों में करोड़ों श्लोक हैं नहीं समझ सकते नहीं पढ़ सकते सास्टों श्लोक नहीं पढ़ पा रहे हूं वेदों का सारा निचोड तो है इसमें लेकिन साथ साथ ऐसी बाते भी हैं जो वेदों के अंदर नहीं दे रखी है और वैश्नमिय तंत्र एक ग्रंथ है उसमें बताया गया कि अगर आपने भगोद गीता का अगर आपने पूरी भगोद गीता पढ़ ली तो अमेजिंग आपको फल मिलेगा अगर आपने एक श्लोग भी पढ़ लिया मोक्ष सीधा जनम रित्यू से चुटकाड़ा वोड़े एक श्लोग क्या आधा श्लोग पढ़ लिया तो भी आपको बेनेफिट होगा आधे से भी आधा पढ़ लिया तो भी बेनेफिट होगा फर गांपल भगोद गीता का पहला श्लोग क्या है धरम ख्षेत्रे कुरुक्षेत्रे समवेता युजित्सवा मामका पांडवास्चायव किम अकुरुवत संजिया तो यह धृत्राष्ट पूर रहे है धरम ख्षेत्रे कुरु तो ख्षेत्रे बस आपका जीवन सफर हो चुका इतना महत्व है कि सिरफ एक चुठाई अगर आपने श्लोग बोल दिया जन्मृत्य से भार निकल जाएंगे लेकिन आप यह सोचिए कि अगर एक चुठाई श्लोग बोलने से इतना बेनेफिट है तो अगर आप पूरा श् ठर पढ़ लिए तो इमयजन नहीं कर सकते कृष्णा कहा रहे है कि यद्छक वाला कि आश्म आप इस भातीक जगत से बार तो निकल जाओंगे जन्म्ृत्यू कंच से भार निकल जाओंगे जन्नाम्नृत्यू कंचकर से भार निकलना अलग बात है भगवान के धाम में जान कि अगर आपने यह पूरी भगवत गीता तो जनम नित्यु के चक्र से भार निकलना भूल जाओ आप भगवान के धाम में परवेश कर जाओगे अगर जहां पर सूखी सूख है सुधाय सुधाय और सिब्से बड़ी बात है कि वहां पर एक चीज नहीं है जो यहां पर बहुत स्ट्रांग है गो कैं भगवान के ढांप में सब कुछ है कि जो यहां पर नहीं है लेकिन एक ऐसी चीज है जो यहां पर है भगवान के ढाम नहीं है कौन जिदा है। हुं है तूत इन तांस नहीं करता है व भुबान के धाम में काल काम नहीं करता ह्थ हुआ है कि हर तांस चाहरे मतलब यह सोच कि नहीं सकते कि कल था ऐने पालय ऐसा कुछनिय जो कुछ है अभी है यहां पर हम लोग हर दिन बूड़े होते जारें और मृत्यू के निकट जाते जारें वहाँ पर मृत्यू नहीं है जन मृत्तु जराव्यादी कुछ नहीं है वहाँ पर एक बारा वहाँ चले गए बात खत्म है यह इतनी बड़ी बात आप एच्छीव कर सकते हो सिर्फ भगवदगीता का पार्ट करने से निसेंबर के महीने में भगवदगीता पढ़ना क्यों इंपॉर्टेंट हम क्यों भगवदगीता पर जोड़े रहे हैं हम इसलिए जोड़े रहे हैं क्योंकि यह पीछे मौक्षदाय का असी गही है 30 तौमबर को इस दिन भगवदगीता एक्छीली में बोले गई थी और अग अगर आप लोग इस भगवत गीता को खरीदते हो पढ़ते हो किसी को गिफ्ट देते हो तो आपकी जो इमेजिनेशन जहां तक जा सकती है उस इमेजिनेशन से बहार जाकर आपको उसका बेनेफिट मिलेगा तो मेरी रिक्वाइस्टी है कि आप प्लीज जो हमने आपको बोला और अगर टीचर कोई बात भूल रहा है और उसको एक्जाम पास करने में वो हेल्प करेगी तो उसकी सीरिसनेस उसकी जो उतकंठाय और ज्यादा बढ़ जाती है आप ऐसा मत सचो कि आपने सारे एक्जाम पास कर लिए अभी एक एक्जाम आने वाला है और उस एक्जाम का कॉंहां नाम है ड़्त मृति नाल करना ही पड़ेगा जातस्य धुरूम अमकर भवापर हुआ पढ़े में कहले हिसे हरएक व्यक्तिकों मृतियकैसा मया गरना पढ़ेगा भ्यक्तिव एक टेस्ट को अजहां पर यह चेक होगा कि आपने जिस काम के लिए आपको human body दी गई थी आपने वो यूज किया के नहीं किया जैसे हमारे श्रीनिकेद प्रभू है जो पहले अभी किर्तन कर रहे थे उन्होंने बोला उन्होंने बोला कि मृत्यू के समय आप कैसा ध्यान करोगे वैसा श्रीर मिलेगा तो यह टेस्ट है हमारा और यह टेस्ट हम पास कर सकते हैं सिर्फ भगवत-गीता को पढ़के भगवत-गीता का पालन करके भगवत-गीता को अपने जीवन में उतार के और अगर आप यह जा प्रयाप निया है हम लोग अपने शरीर के लिए हर काम करने हैं प्लीज मेरी आप से रिक्वेस्ट है कि आप अपने आत्मा के लिए जो आप वो खुद उसके लिए भी कुछ खांग को और सीरिसली यह सोचो कि मैं कैसे पापों से बच सकता हूं या बच सकती हूं कैसे मैं जन्मृत्यू से भाहर निकल सकता हूं यह जो कोश्चन है अगर आपने पूछना शुब पर दिया यही बेसिकली जीवन की सफलता है अगर आपने यह कोश्चन पूछ लिया तो समझ लो आपने लाइफ की जो इंपोर्टेंस है उसको आपने समझ लिया ठीक है आप सब का बहुत जिन्ने माई